हमारे वीडियो मसीहियों को बाइबल सिखाने के लिए और उन लोगों के लिए बनाए जाते हैं जो सच्चे परमेश्वर को ढूंढ रहे हैं। किसी अन्य धर्म की आलोचना करना या उसके अनुयायियों का अपमान करना हमारा उद्देश्य बिल्कुल नहीं है। लेकिन कई क्षेत्रों में बाइबल की शिक्षाएँ अन्य धर्मों के साथ मेल नहीं खाती। इसलिए अगर किसी को बाइबल की शिक्षाओं से ठेस पहुँचती हो तो कृपया हमारे वीडियो ना देखें। असली नोट, नकली नोट, भाग दो, जेहोवा विटनेस। अपने पिछले संदेश में मैंने बताया था कि बाइबल की सच्ची शिक्षा और झूठी शिक्षा की पहचान कैसे होती है। इनमें सबसे बड़ा अंतर होता है सुसमाचार का। बाइबल का सुसमाचार कहता है इफिसियों के दो आठ से नौ में, क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है और यह तुम्हारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर का दान है, और ना कर्मों के कारण ऐसा ना हो कि कोई घमंड करे। मतलब आपके कर्मों के कारण आपका उद्धार नहीं हुआ है जिससे कि आप घमंड कर सकें। पौलुस कहता है गलातियों के एक आठ में, परंतु यदि हम या स्वर्ग से कोई दूत भी उस सुसमाचार को छोड़ जो हमने तुमको सुनाया है कोई और सुसमाचार तुम्हें सुनाए तो श्रापित हो। मतलब किसी की मत सुनना उस सुसमाचार के अलावा जो हमने पहले सुनाया था आपको। लेकिन पौलुस के समय से ही झूठे उपदेशक बाइबल के इस सुंदर और सच्चे सुसमाचार में मिलावट कर रहे हैं। वे समझा रहे थे कि उद्धार के लिए अनुग्रह के साथ साथ कुछ रीति रिवाज और कुछ अच्छे कर्म भी जरूरी हैं। केवल विश्वास के द्वारा अनुग्रह से उद्धार नहीं मिलता, ऐसा वो समझाते थे झूठे उपदेशक। दूसरे शब्दों में वे कह रहे थे कि यीशु का बलिदान काफी नहीं है पापों की क्षमा के लिए, हमें अपनी तरफ से भी कुछ करना पड़ेगा तभी उद्धार मिलेगा। तो मैंने समझाया था कि यह बिल्कुल गलत शिक्षा है, बाइबल बिल्कुल भी ऐसा नहीं सिखाती। सुसमाचार में ऐसी मिलावट करने से आप परमेश्वर का श्रेय, उसका मेरिट मनुष्यों के साथ बांट रहे होते हैं। अर्थात आप मनुष्य के उद्धार में पूरा श्रेय परमेश्वर को नहीं दे रहे होते हैं, उसकी महिमा में से कुछ कम करने की कोशिश कर रहे होते हैं। फिर वो अनुग्रह का सुसमाचार नहीं रह जाता, कोई और समाचार बन जाता है। इसीलिए पौलुस ने गलातियों को समझाया, गलातियों के दो चार से पांच में, और यह उन झूठे भाइयों के कारण हुआ जो चोरी से घुस आए थे कि उस स्वतंत्रता का जो मसीह यीशु में हमें मिली है, भेद लेकर हमें दास बनाए। मतलब मसीह यीशु में हम जो स्वतंत्र हो गए, हमें पता चला कि अनुग्रह से हमारा उद्धार हुआ है, हम व्यवस्था के अधीन ना रहे। लेकिन वो लोग उसका भेद लेकर हमें दास बनाने की कोशिश करते हैं, झूठे उपदेशक। किसके दास? कर्म और व्यवस्था के दास, जहां से हमें स्वतंत्रता मिली।
उसका मतलब ये नहीं कि आप अच्छे कर्म नहीं करेंगे। जब आपके अंदर मसीह आ जाता है तो आप अपने आप अच्छे काम करने लगते हैं। पांचवी आयत में, उनके अधीन होना हमने एक घड़ी भर ना माना। उनके मतलब उन झूठे भविष्यद्वक्ताओं के अधीन होना हमने एक घड़ी भर ना माना, इसलिए कि सुसमाचार की सच्चाई तुम में बनी रहे। तो यही बात मैं भी सिखाता हूं, जो भी आपके पास आता है और अनुग्रह के सुसमाचार के अलावा किसी और रीति से उद्धार की बात करे तो एक घड़ी के लिए भी उसकी बातें ना माने, क्योंकि वो यीशु का सुसमाचार नहीं है। आज मैं अगर बाइबल सिखाने के योग्य बना हूं तो यीशु के अनुग्रह से, ना कि अपनी बुद्धि, अपने ज्ञान या अपने कर्मों से। तो इस रोशनी में सबसे पहले देखते हैं कि जेहोवा विटनेस वाले क्या सिखाते हैं। जेहोवा विटनेस मतलब जो यहोवा की गवाही देता हो। तो सुनने में तो यह नाम ठीक लगता है, लेकिन बस नाम ही ठीक है, बाकी कुछ नहीं। जेहोवा विटनेस की शुरुआत 1870 में पेंसिल्वेनिया अमेरिका में चार्ल्स टेज रसल नाम के एक बाइबल शिक्षक द्वारा हुई थी। रसल के ग्रुप को मिलेनियल डॉन बाइबल स्टडी कहा जाता था। आगे जाकर रसल ने अपने सिद्धांतों को लेकर छह ग्रंथों की एक कड़ी लिखी जिसको द मिलेनियल डॉन कहा जाता था। 1886 में the Watch Tower Bible and Tract Society की स्थापना हुई, जिन्होंने रसल के सिद्धांत द मिलेनियल डॉन का तेजी से वितरण और प्रचार शुरू कर दिया। 1916 में रसल की मृत्यु के बाद रसल के दोस्त और उत्तराधिकारी जे एफ रदरफोर्ड ने बागडोर संभाल ली। 1917 में उसने द मिलेनियल डॉन का सातवां और आखिरी ग्रंथ लिखा, द फिनिश्ड मिस्ट्री। इसके बाद यह संगठन दो भागों में बट गया। जो रदरफोर्ड के पीछे गए वे खुद को जेहोवास विटनेसेस कहने लगे, जिनको आमतौर पर आज जेहोवा विटनेस कहा जाता है। जेहोवा विटनेस ये मानते हैं कि उद्धार यहोवा का दान है, जिसे यहोवा विटनेस के संगठन का सदस्य बनकर और यीशु के फिरौती वाले बलिदान अर्थात रैंसम पर विश्वास करने से मिलता है। वे ये नहीं मानते कि यीशु हमारे बदले मरा, वे मानते कि यीशु ने फिरौती में अपने प्राण दिए हमें आदम के पाप से छुड़ाने के लिए। लेकिन इसके अलावा उद्धार के लिए और भी कई काम करने पड़ते हैं जो यहोवा विटनेस संगठन समय समय पर बताता रहता है। जेहोवा विटनेस मानता है कि उद्धार और अनंत काल का जीवन खो भी सकते हैं, इसलिए हर एक विश्वासी को अंत तक विश्वास में कायम रहना पड़ेगा, हमेशा अच्छे काम भी करते रहने पड़ेंगे, तभी उसको उद्धार मिलेगा। वे नहीं मानते कि एक बार उद्धार हो गया तो हो गया। They don't believe in eternal security.
जेहोवा विटनेस दो प्रकार के पुनरुत्थान में विश्वास रखता है। पहला, जो अभिषिक्त क्रिश्चियंस होंगे, यानी कि अनॉइंटेड क्रिश्चियंस, वे तो स्वर्ग में उठा लिए जाएंगे, लेकिन जो क्रिश्चियंस अभिषिक्त नहीं होंगे, जो भारी मात्रा में होंगे, वे तो पुनरुत्थान के बाद पृथ्वी पर ही रहेंगे सदा के लिए। दो प्रकार के पुनरुत्थान। अगर कोई उनसे पूछेगा कि भाई अभिषिक्त होने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो उनका जवाब होगा कि यहोवा का आत्मा जिस किसी मसीही को व्यक्तिगत प्रकाशन अर्थात पर्सनल रेवलेशन द्वारा ले पालकपन अर्थात एडॉप्शन का पूर्ण आश्वासन देता है, वो ही अभिषिक्त होता है। मतलब जब परमेश्वर का आत्मा, यहोवा का आत्मा उस मनुष्य को, उस मसीह को बता देगा कि भाई मैंने तुम्हें अडॉप्ट कर लिया है, तब वो अभिषेक कहलाता है। लेकिन ये बात केवल उसी मसीही को ही पता होती है, इसलिए उसे ही ये बात अपने संगठन में बाकी सबको बतानी पड़ती है। जेहोवा विटनेस सिखाते हैं कि उद्धार विश्वास, अच्छे काम और आज्ञाओं को मानकर चलना, इन तीनों को मिलाकर मिलता है। तीनों करने पड़ते हैं, इनमें से एक भी हटा दो तो उद्धार नहीं मिलेगा। जबकि बाइबल सिखाती है कि उद्धार विश्वास के द्वारा केवल अनुग्रह से मिलता है, जैसा यूहन्ना तीन सोलह, इफिसियों का दो आठ से दस इत्यादि में और ऐसे कई आयतों में लिखा हुआ है। जेहोवा विटनेस त्रय एक परमेश्वर अर्थात ट्रिनिटी अर्थात पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा को नहीं मानते। वे मानते हैं कि परमेश्वर केवल एक ही व्यक्ति है, यहोवा। वे यीशु को परमेश्वर भी नहीं मानते। वे मानते हैं कि परमेश्वर ने यीशु की सृष्टि सबसे पहले की, अर्थात यीशु एक समय में सृजा गया था, सारी सृष्टि में पहलौठा, the first born of all creation. इसीलिए यीशु को परमेश्वर का पुत्र कहा जाता है। जबकि बाइबल स्पष्ट रूप से सिखाती है कि यीशु की सृष्टि कभी नहीं हुई थी, वो आदिकाल से था और वो परमेश्वर है। यूहन्ना एक एक, आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था। और एक चौदह में लिखा है, और वचन देहधारी हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया। तो परमेश्वर शरीर धारण कर कर आया। यूहन्ना आठ अट्ठावन में यीशु ने स्वयं कहा कि वो परमेश्वर है, मैं हूं, I am. लेकिन जेहोवा विटनेस कहते हैं कि यीशु सबसे पहले सृजा गया सर्वोच्च जीव है, he is a created being. पृथ्वी पर आने से पहले वह स्वर्ग में रहता था, अपनी मृत्यु और पुनरुत्थान के बाद वो वापस स्वर्ग चला गया।
यीशु ने अपना निष्कलंक, पाप रहित और सिद्ध जीवन फिरौती अर्थात रैंसम के तौर पर बलिदान कर दिया। वे ये नहीं मानते कि यीशु हमारे बदले में मरा, बल्कि यीशु ने केवल फिरौती देकर हमें छुटकारा दिलाया है आदम के पाप से, ऐसा मानते हैं वो। मतलब Jesus did not die a substitutionary death, but he just paid the ransom for the Adam's sin in us. जबकि बाइबल सिखाती है कि यीशु हमारे बदले में मरा, हमारे पापों का दंड भुगता और इसीलिए हमें छुटौती मिली पाप से और मृत्यु से, ना कि उसने अपने प्राणों की फिरौती देकर हमें छुड़ाया। और जेहोवा विटनेस के हिसाब से पवित्र आत्मा परमेश्वर का निष्प्राण शक्ति है, अर्थात पवित्र आत्मा में अपने आप में कोई जीवन नहीं है, मतलब वो एक व्यक्ति नहीं है, बस वो एक निष्प्राण शक्ति है। He is not a person, वो केवल एक शक्ति है परमेश्वर की, ऐसा जेहोवा विटनेस सिखाते हैं। जबकि बाइबल सिखाती है कि पवित्र आत्मा एक व्यक्ति है, त्रय एक परमेश्वर का तीसरा व्यक्ति, the third person of the Trinity. प्रकाशित वाक्य चौदह एक से चार के आधार पर जेहोवा विटनेस ये समझते हैं कि सिर्फ एक लाख चवालीस हजार क्रिश्चियंस ही केवल स्वर्ग जाएंगे यीशु के साथ राज करने के लिए परमेश्वर के राज्य में, जो पहले से ही स्वर्ग में चल रहा है। एक लाख चवालीस हजार क्रिश्चियंस केवल, उनमें से ज्यादातर क्रिश्चियंस तो पहले ही वहां पहुंच चुके हैं और जो बाकी बचे हुए क्रिश्चियंस हैं पृथ्वी पर, उनका भी मरते ही पुनरुत्थान हो जाएगा और वे भी स्वर्ग पहुंच जाएंगे यीशु के दूसरे आगमन से पहले। उनका कहना है कि यीशु ने यूहन्ना तीन तीन में जो नए सिरे से जन्म लेने की बात की थी, वो सिर्फ उन एक लाख चौवालीस हजार क्रिश्चियंस पर ही लागू होता है जिनको लूका बारह बत्तीस में छोटे झुंड, लिटिल फ्लॉक, और प्रकाशित वाक्य इक्कीस दो और नौ में नया यरूशलेम और मेमने की पत्नी कहा गया है, और केवल ये ही अभिषिक्त मसीही हैं। एक लाख चवालीस हजार क्रिश्चियंस, अनॉइंटेड क्रिश्चियंस हैं। तो सवाल ये उठता है कि किसी मसीही को ये कैसे पता चलेगा कि वो उस एक लाख चवालीस हजार क्रिश्चियंस में होगा कि नहीं? दूसरा, यीशु के बाद से अब तक दो हजार साल गुजर चुके हैं, तो क्या केवल एक लाख चवालीस हजार क्रिश्चियंस ही स्वर्ग जाएंगे? लेकिन सच क्या है? बाइबल स्पष्ट रूप से सिखाती है पहला थिस्सलुनीकियों चार तेरह से सत्रह में कि भारी क्लेश से पहले ही यीशु बादलों में आएगा और सभी मसीहियों को पृथ्वी से उठाकर अपने साथ स्वर्ग ले जाएगा। अर्थात भारी क्लेश के समय जब पृथ्वी पर मसीह विरोधी शासक का राज होगा, तब ना चर्च होगा और ना ही कोई मसीही होगा पृथ्वी पर। उस समय एक लाख चवालीस हजार इजरायली यीशु को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार कर लेंगे और उन पर परमेश्वर की छाप लगा दी जाएगी। वे इज़राइल के बारह गोत्रों में से होंगे, हर गोत्र में से बारह हजार, जैसा प्रकाशित वाक्य सात तीन से आठ में लिखा है।
जब तक हम अपने परमेश्वर के दासों के माथे पर मोहर न लगा दें, तब तक पृथ्वी और समुद्र और पेड़ों को हानि ना पहुंचाना। स्वर्गदूत बोल रहे हैं ये। और जिन पर मोहर दी गई, मैंने उनकी गिनती सुनी कि इज़राइल की संतानों के सब गोत्रों में से एक लाख चालीस हजार पर मोहर दी गई। तो इज़राइल के गोत्रों में से है वो एक लाख चालीस हजार। और ये एक लाख चालीस हजार इजरायली उस समय विश्व भर में सुसमाचार का प्रचार करेंगे, क्योंकि कोई चर्च और मसीही तो होंगे नहीं उस समय पृथ्वी पर। प्रकाशित वाक्य चौदह एक से चार में यूहन्ना को जो भविष्य का पूर्व दर्शन दिखाया गया था, उसमें भी ये एक लाख चौवालीस हजार इजरायली ही थे। क्रमानुसार वो दर्शन यीशु के दूसरे आगमन के बाद का है, जब यीशु अपने शत्रुओं पर विजय हो जाएगा। ये एक लाख चौवालीस हजार इजरायली वे होंगे जिनको परमेश्वर भारी क्लेश में मसीह विरोधी शासक से बचा कर रखेगा। इन्हीं के बारे में प्रकाशित वाक्य बारह सत्रह में लिखा हुआ है। और अजगर स्त्री पर क्रोधित हुआ। अजगर मतलब शैतान, और स्त्री यहां है इज़राइल, और उसकी शेष संतान से अर्थात एक लाख चौवालीस हजार इजरायलियों से, जो परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते और यीशु की गवाही देने पर स्थिर हैं, लड़ने को गया। शैतान उनसे लड़ने को गया, उन एक लाख चौवालीस हजार इजरायलियों से। अर्थात वे सुसमाचार सुनाएंगे और शैतान मसीह विरोधी शासक द्वारा उन इजरायलियों को मरवाने की कोशिश करेगा, पर वो बचे रहेंगे यीशु के आने तक। रही बात अभिषिक्त होने की, तो हर सच्चा मसीही पवित्र परमेश्वर से अभिषिक्त होता है और उसके अंदर पवित्र आत्मा बसता है। एक यूहन्ना दो बीस कहता है, और तुम्हारा तो उस पवित्र से अभिषेक हुआ है, अर्थात परमेश्वर से, और तुम सब कुछ जानते हो, और तुम्हारा वह अभिषेक जो उसकी ओर से किया गया तुम में बना रहता है। अर्थात परमेश्वर ने जो तुम्हारा पवित्र आत्मा द्वारा अभिषेक किया वो स्थायी रूप से तुम में बसता है, परमानेंटली, जैसा पहला कुरिन्थियों का छह उन्नीस में लिखा है। वह अभिषेक जो उसकी ओर से किया गया तुम्हें सब बातें सिखाता है। पवित्र आत्मा, you are anointed by the Holy Spirit, और यह सच्चा है और झूठा नहीं, और जैसा उसने तुम्हें सिखाया है वैसे ही तुम उसमें बने रहते हो परमानेंटली। इसलिए तो तुम्हारा उद्धार नहीं होता। मतलब पवित्र आत्मा तुम्हारा जीवन भर तुम्हारा मार्गदर्शन करेगा और तुम सदा परमेश्वर में बने रहोगे, क्योंकि तुम में परमेश्वर का आत्मा है, the Holy Spirit of God. तो देखा आपने, जेहोवा विटनेस और बाइबल की शिक्षाओं में कितना फर्क है।
जेहोवा विटनेस नर्क अर्थात अनंत काल के लिए पीड़ा देने वाली आग की झील को भी नहीं मानते। वे नहीं मानते कि दुष्टों को नर्क में दंडित किया जाएगा। वे रोमियो का छह तेईस दिखाकर कहेंगे, क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, परंतु परमेश्वर का वरदान हमारे प्रभु मसीह यीशु में अनंत जीवन है। उनके हिसाब से इस आयत का मतलब है कि जो भी पाप करता है उसकी शारीरिक मृत्यु हो जाती है और परमेश्वर उसके प्राण अर्थात उसके सोल का अस्तित्व ही मिटा देता है, सदा के लिए लोप कर देता है, इंग्लिश में एनाइलेट कर देता है, मतलब खत्म कर देता है उस प्राण को, लेकिन नर्क में नहीं डालता, ऐसा वो सिखाते हैं। और जिनका उद्धार हो जाता है परमेश्वर उन्हें मृत्यु से छुटकारा दिलाता है, ना कि नर्क की आग से, ऐसा सिखाते हैं वो लोग। लेकिन बाइबल स्पष्ट रूप से चेतावनी देती है कि नर्क अर्थात आग की झील वास्तव में है, जैसा प्रकाशित वाक्य बीस पंद्रह और मत्ती पच्चीस इकतालीस में यीशु ने कहा। क्योंकि जेहोवा विटनेस केवल यीशु के अनुग्रह से मिलने वाले उद्धार को नहीं मानते, इसीलिए जैसे ही कोई नया नया जेहोवा विटनेस बनने को तैयार हो जाता है, उस पर कुछ कर्तव्यों, ड्यूटीज और जिम्मेवारियों, रिस्पॉन्सिबिलिटीज का बोझ लाद दिया जाता है। उसको कुछ आयतें दिखा दी जाती हैं, जैसे फिलिप्पियों का दो बारह, सो हे मेरे प्यारों, जिस प्रकार तुम सदा से आज्ञा मानते आए हो, वैसे ही अब भी ना केवल मेरे साथ रहते हुए, पर विशेष करके अब मेरे दूर रहने पर भी डरते और कांपते हुए अपने अपने उद्धार का कार्य पूरा करते जाओ। तो वो सिखाएँगे कि देखो उद्धार के लिए कार्य करना पड़ता है। लेकिन वे उसको इसकी अगली आयत नहीं पढ़ाते, जिसमें लिखा है फिलिप्पियों के दो तेरह में, क्योंकि परमेश्वर ही है जिसने अपनी सुइच्छा निमित्त तुम्हारे मन में इच्छा और काम दोनों बातों के करने का प्रभाव डाला है। परमेश्वर ने तुम्हारे अंदर प्रभाव डाला है। वे एक और आयत का सहारा लेते हैं, याकूब दो बीस, पर हे निकम्मे मनुष्य, क्या तू यह भी नहीं जानता कि कर्म बिना विश्वास व्यर्थ है? तो वो कहेंगे देखो इसमें लिखा हुआ है कि अगर आपके कर्म नहीं है तो विश्वास व्यर्थ है। जबकि अगर आप इस आयत के आगे पीछे की आयतें पढ़ेंगे तो समझ जाएँगे कि ये आयत सिर्फ इतना ही कह रही है कि जिसके अंदर विश्वास होता है उसका विश्वास उसके कर्मों द्वारा दिखाई देता है, और जिसके अच्छे कर्म दिखाई नहीं देते तो यह संभव है कि शायद उसमें विश्वास ही नहीं है। तो ये आयत ये नहीं कह रही है कि अगर आप विश्वास करते हैं तो आपको अच्छे कर्म भी करने चाहिए, नहीं, वो तो आप करेंगे ही विश्वास से। तो इसी को साबित करने के लिए इसकी अगली आयत में इब्राहिम के विषय में लिखा है, जब वो यहोवा के कहने पर अपने इकलौते पुत्र इसहाक को बलि देने गया। याकूब दो बाईस में लिखा है, सो तूने देख लिया कि विश्वास ने इब्राहिम के कामों के साथ मिलकर प्रभाव डाला है और कर्मों से उसका विश्वास सिद्ध हुआ है। मतलब कर्मों से सिर्फ आपका विश्वास सिद्ध होता है, लेकिन उद्धार तो केवल विश्वास से ही मिलता है, जैसा उत्पत्ति पंद्रह छह में लिखा है। इब्राहिम ने यहोवा पर विश्वास किया और यहोवा ने इस बात को उसके लेखे में धर्म गिना, and it was accounted to him for righteousness. लेकिन उस नए जेहोवा विटनेस को समझा दिया जाता है कि उद्धार पाने के लिए यीशु का लहू काफी नहीं, बल्कि कुछ काम भी करने पड़ेंगे यहोवा के लिए। और यह बहुत जरूरी है कि वो कभी भी अपने काम में ढील ना दिखाए, क्योंकि यहोवा हर घड़ी उनके कामों को देखता रहता है। जैसे कि घर घर जाकर प्रचार करना, हफ्ते में पाँच मीटिंग्स अटेंड करना, वॉच टावर सोसाइटी की किताबें और मैगजीन्स बेचकर डोनेशंस इकट्ठा करना इत्यादि। संडे को जहाँ वे एकत्रित होते हैं उस जगह को वे चर्च नहीं कहते, बल्कि किंगडम हॉल कहते हैं। तो उनके कामों में किंगडम हॉल में बैठकर वॉच टावर सोसाइटी के संदेशों को बार-बार सुनना इत्यादि शामिल है। ये सब एक जेहोवा विटनेस को करते रहना पड़ेगा उद्धार पाने के लिए। लेकिन इस बात की फिर भी कोई गारंटी नहीं है कि उसको उद्धार मिल जाएगा कि नहीं, क्योंकि इसका फैसला तो यहोवा ही करेगा। उसके काम उद्धार के लिए काफी है या नहीं, इसको जांचने के बाद क्या वो उद्धार के सारे मापदंड, स्टैंडर्ड्स पूरे कर पाया है या नहीं इत्यादि, तब यहोवा फैसला करेगा कि इसका उद्धार होना चाहिए कि नहीं। तो उद्धार पाने के लिए वे सिखाएँगे आपको पापों से मन फिराने के बाद यीशु के बलिदान पर विश्वास करके वॉच टावर सोसाइटी के प्रति अपने कर्तव्यों और जिम्मेवारियों को भी पूरा करना होगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो जेहोवा विटनेस के सिद्धांत के आधार पर उद्धार अनिश्चित है, इट्स अनसर्टन, और कुछ शर्तों पर आधारित है, सर्टन कंडीशंस, जबकि बाइबल के आधार पर केवल एक ही शर्त है, मन फिराव, दूसरा कुछ नहीं। क्योंकि उद्धार परमेश्वर के अनुग्रह से होता है। वो सिर्फ इतना ही देखता है कि क्या इस मनुष्य ने अपना मन फिरा लिया, समझ गया ये कि इसने पाप किए हैं और ये आगे पाप नहीं करना चाहता, मेरे बताए हुए मार्ग पर चलना चाहता है, इसको बोलते हैं मन फिराव। तो परमेश्वर सिर्फ इतना ही देखता है कि उसका जो मन है, उसका जो हृदय है वो बदल गया है, अब वो मेरी आज्ञाओं पर चलने को तैयार है, बस उसका उद्धार हो गया। इसीलिए उसको परमेश्वर का दान कहते हैं, जो हमारे अच्छे कामों से कमाया नहीं जा सकता। हम नहीं कमा सकते उद्धार अपने अच्छे कर्मों से।
तो कभी-कभी यह सवाल उठता है कि अगर बाइबल में सब कुछ स्पष्ट रूप से लिखा है तो क्या लोग अपने आप ये नहीं समझ जाएंगे कि जेहोवा विटनेस की शिक्षाएं गलत हैं? तो उसका उत्तर है नहीं, क्योंकि जेहोवा विटनेस ने 1961 में बाइबल का अपना एक अनुवाद निकाला, the New World Translation of the Holy Scriptures, जिसमें उन्होंने कई फेरबदल किए अपने सिद्धांत को सही साबित करने के लिए। आज इस बाइबल का एक सौ उनतीस भाषाओं में अनुवाद हो चुका है। शैतान बहुत तेजी से काम कर रहा है अंत समय में, तो वो अपने प्रचार में इस बाइबल का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन मेरा मानना यह है कि जो भी सच्चे दिल से परमेश्वर को ढूंढ रहा होगा, परमेश्वर उसे शैतान के हर छल और हर कपट से बचाकर अपने सच्चे वचन की ओर ले जाएगा। अर्थात वो बाइबल जो भविष्यद्वक्ताओं और प्रेरितों के समय से चली आ रही है, जब वे चमड़े के कागज पर लिखा करते थे, शीप स्किन, पार्चमेंट्स। आपको बस यीशु से प्रार्थना करनी है कि वो आपको सही वचन दिखाए। वो जवाब अवश्य देगा, क्योंकि वो चाहता है कि आप सही वचन सीखें। ये प्रार्थना मैं हर रोज करता हूं कि परमेश्वर मुझे हमेशा सही वचन की तरफ ही बढ़ा। तो कुल मिलाकर निष्कर्ष क्या निकला? जेहोवा विटनेस का मानना है कि यीशु के बलिदान से ही उद्धार संभव है, लेकिन उसे पाने के लिए आपको पापों से मन फिराकर यहोवा का नाम लेना होगा, यीशु का नहीं, क्योंकि यीशु परमेश्वर नहीं है। साथ में आपको जेहोवा विटनेस संगठन से भी जुड़ना होगा, जिसके बिना आपका उद्धार संभव नहीं है। अगर आप जेहोवा विटनेस में नहीं है तो आपका उद्धार संभव नहीं है, जबकि बाइबल ऐसा कुछ नहीं सिखाती। उसके अलावा आपको अच्छे कर्म भी करने होंगे, वॉच टावर सोसाइटी द्वारा दी गई जिम्मेवारियों को भी पूरा करना होगा, हफ्ते में पांच बार जेहोवा विटनेस की मीटिंग्स अटेंड करनी होंगी, घर घर जाकर प्रचार करना होगा और बाइबल में लिखी अनैतिक बातों से बिल्कुल दूर रहना होगा, जैसे व्यभिचार, चोरी, लोभ, दुष्टता, छल, कुदृष्टि, निंदा, अभिमान इत्यादि। अगर इनमें से किसी एक में भी चूक हो गई, एक भी गलती हो गई, तो आपका उद्धार खो सकता है। लेकिन इन सबके बाद भी केवल एक लाख चवालीस हजार क्रिश्चियंस ही स्वर्ग जाएंगे और वहां पहले से ही चल रहे परमेश्वर के राज में यीशु के साथ मिलकर राज करेंगे। उसके बाद ये एक लाख चवालीस हजार क्रिश्चियंस ही यीशु के दूसरे आगमन में उसके साथ आएंगे और पृथ्वी पर सिय्योन पहाड़ से राज करेंगे एक हजार साल के लिए। उस समय पृथ्वी पर मौजूद लोग भी जेहोवा विटनेस की शर्तों पर उद्धार पा सकेंगे, दूसरा कोई तरीका नहीं है। उनका मानना है कि यहोवा हर उस व्यक्ति का पुनरुत्थान करेगा जो वॉच टावर सोसाइटी की स्थापना से पहले मर गए थे, ताकि वे भी जेहोवा विटनेस का सुसमाचार सुन सके। जो भी विश्वास करके यहोवा का नाम लेगा उसका उद्धार हो जाएगा, और जो विश्वास नहीं करेंगे यहोवा उनके प्राणों को सदा के लिए लोप कर देगा, अर्थात उनका अस्तित्व हमेशा के लिए मिटा देगा। लेकिन वे नर्क जैसी किसी जगह में नहीं जाएंगे।
इसके अलावा भी बहुत कुछ ऐसा है उनके सिद्धांत में जो आपको बौखला देगा। जैसे वे डॉक्टरों से मेडिकल ट्रीटमेंट तो ले लेंगे, लेकिन रक्त आधान, ब्लड ट्रांसफ्यूजन को वे गलत समझते हैं, मतलब कि खून चढ़ाने को वो गलत समझते हैं, क्योंकि उनके हिसाब से वो भी रक्त पीने जैसा ही है जिसके लिए बाइबल मना करती है। मतलब अगर किसी जेहोवा विटनेस का एक्सीडेंट हो जाए और उसे खून चढ़ाना पड़ जाए तो वे मना कर देंगे, भले ही वो मर क्यों ना जाए। उनके संगठन में कोई निश्चित पैस्टर और डेफिनेट पैस्टर या बाइबल टीचर नहीं होता बाइबल सिखाने के लिए। कुछ नियुक्त सदस्य होते हैं, सर्टन अपॉइंटेड मेंबर्स, और वे सब मिलकर प्रचार में हिस्सा लेते हैं। ये सब उनके सिद्धांत में है। यूँ जानने को तो बहुत कुछ है जेहोवा विटनेस के बारे में, लेकिन जैसे मैंने अपने पिछले संदेश भाग एक में बताया था कि हमें नकली नोट को नहीं बल्कि असली नोट को ध्यान से पढ़ना है, अर्थात वो बाइबल जो परमेश्वर ने हमें आरंभ से ही भविष्यद्वक्ताओं और प्रेरितों के द्वारा दी है। और ये बाइबल सिखाती है यूहन्ना तीन सोलह में, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। तो सुसमाचार बहुत सिंपल है, बहुत सरल है। तो यहां दूसरे कुछ कर्मों की तो कोई बात की नहीं गई है इस आयत में, यूहन्ना तीन सोलह में, सिर्फ विश्वास। लेकिन इस बात को जेहोवा विटनेस नहीं मानते। अगर मनुष्य अपने दम पर उद्धार पा सकता और स्वर्ग जा सकता तो फिर यीशु को अपने बलिदान से मनुष्य के पापों का दंड भुगतने की क्या जरूरत होती। शैतान यीशु के सुसमाचार में मिलावट करने की कोशिश करता है। क्यों? ताकि मनुष्य कर्मों में ही उलझा रहे या फिर अपने धर्मों में ही उलझा रहे और परमेश्वर के अनुग्रह से मिलने वाले उद्धार को कभी समझ ही ना पाए। इसीलिए दो कुरिन्थियों को चार तीन से चार में पौलुस कहता है, परंतु यदि हमारे सुसमाचार पर पर्दा पड़ा है तो यह नाश होने वालों के लिए ही पड़ा है और उन अविश्वासियों के लिए जिनकी बुद्धि को इस संसार के ईश्वर ने अर्थात शैतान ने अंधी कर दी है, ताकि मसीह जो परमेश्वर का प्रतिरूप है उसके तेजोमय सुसमाचार का प्रकाश उन पर ना चमके। तो आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से शैतान सुसमाचार में मिलावट करता है, उसको घुमा फिरा देता है, उसमें चीजें जोड़ देता है, ताकि जो असली सुसमाचार है, जो सिर्फ मन फिराव से जुड़ा है और सिर्फ परमेश्वर के अनुग्रह से जुड़ा है, परमेश्वर जो आपसे इतना प्रेम करता है यीशु मसीह, वो सिर्फ इतना ही कहता है कि देखो तुम पापी हो, तुम्हारे अंदर पाप है, बस मुझे सिर्फ उस पाप से नफरत है, पापी से नहीं, मैं पापी से बहुत प्रेम करता हूं, बस वो पाप तुम्हारा हट जाए और वो तुम्हारी इच्छा पर निर्भर करता है। जिस दिन तुम अपना मन फिराकर मुझसे मदद मांगोगे, मैं तुम्हारे सारे पाप हटा दूंगा, क्योंकि मैंने उसके लिए बलिदान दिया है। बस इतना ही करना है तुम्हें। उसके बाद तुम मेरी संतान बन जाओगे और मेरे बताए हुए मार्ग पर अपने आप चलोगे, क्योंकि मैं तुम्हारे अंदर पवित्र आत्मा डाल दूंगा। इतना सरल है सुसमाचार। लेकिन मनुष्य का मन कठोर होता है, अपने अहंकार की वजह से वो अपने आप को पापी स्वीकार नहीं करना चाहता सच्चे तरीके से।
उसको लगता है कि मुझसे कुछ गलतियां होती हैं, लेकिन मैं पापी तो फिर भी नहीं हूं, मैं इतना बुरा नहीं हूं, ऐसा ही सोचता रहता है मनुष्य। इसकी वजह से वो कभी मन फिराव नहीं करता और उसे सुसमाचार कभी समझ नहीं आता। लेकिन सुसमाचार बहुत सरल है, शैतान उसको बहुत कॉम्प्लिकेटेड, बहुत उलझा हुआ बना देता है। इससे पहचान होती है असली नोट और नकली नोट की। तो जेहोवा विटनेस की ही तरह एक और मसीही संप्रदाय जो विश्व भर में मिलावट वाले सुसमाचार का प्रचार कर रहा है, वो है Mormons, the Latter Day Saints, जिसके विषय में मैं अपने अगले भाग में बताऊंगा, भाग तीन में। शैतान की चाल को समझने के लिए भाग तीन अवश्य देखिए। आमीन।